कि हेलो फ्रेंड मैं आनंद राज आप सुबक बीच देखिए हम बोले हुए थे एक दू दिन में आपका सकेंडर का नौलेज एंड केरिकुलम का कुछ हम कोस्चन लेकाएंगे देखिए हम पहले आपको बेसिक बताएंगे कि नौलेज क्या होता है मतलब ज्यान क्या होता है क मतलब जो हम लोग एक जाम देंगे दुझारे कईस में उसके लिए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट जो कोस्चन है वह क्या है कि ज्यान और सुचना से आप क्या समझते हैं ज्यान और सुचना एक दूसरे से संबंदित और भीन कैसे दमी फिक्स कोस्चन रहेगा दमें फिक क्या है फिर ज्यान का क्या उद्देश होता है यह सब चीज़ आपका एदम जानना बेसिक चीज़ है कि कोई भी कोश्चन पुछे का तो इतना आपको लिखना जरूरी है समझे तो आपका दोहरे कैस के लिए दम मतलब सबजे बीबी आई कोस्चन है कि ज्यान और सुचना स सुचना इनफोर्मेशन क्या है और मतलब ज्यान और सुचना दोने एक दूसरे संबंदीत और भीन कैसे है वर्णन करें आपका एदम 2021 के लिए दम बीबी आई कोस्चन है तो आई यह थोड़ा ज्यान के बारे में आपको इंट्रोडक्शन देते हैं देखे लिखा हुआ है है कि ज्यान से आप क्या समझति कौस्चन ही है मैं मैं दसित्री ज्यान के बारे में इंट्रोडक्शन इस आप में कोई बी क्यलिए तकल जरूरी है इतना जारूरी है उसका इंट्रोड़ाइं क्या है उप Vallis 3 वा उनिटाइन करना होता है आप कोई भी शिक्छा लेते है जहां लोग क्र रहे हैं या innovation करना मतलब कोई शिख्छा मतलबelf करते हैं सिक्छा लेते तो क्या मिलता है कि अब sow topping और करते हैं सब् 잡ूर है inconsistent परदान करना है ग्यान ही हुआ बहुत ही कनुभव है जो हमें ग्यान इंद्रियों द्वरा प्राप्त है देखिए आप जानते होंगे हमारे पास पांच सिंस और्गन होते हैं कौन कौन होते हैं यह हम बताते देखिए नाक होता है कान होता है त्वाच्या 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 गैँ दो झ Compare जीव नाएक कान त्वाच्या जीब और आँक देखिए एक पांठ हमारे सेंस ओर्गन उतु inadequ जाती है जिसे ग्यान की प्राप्ति होता है तो वही चीज कहा जा रहा है आप देखिए लिखा है कि ज्ञान वह बौधिक बौधिक अनुभव है जो ज्ञान इंद्रियों दोरा प्राप्त होता है कोई भी आप से सिंपल पुछे ना कि ज्ञान क्या होता है आप सिंपल बताएगा जो हमें ज्ञान लक्त लिएट रहां कोई भी हम चीछा तेहने सोटेघ्ञाइद के विचार सिंदनन और परैप्त करनें मनुस ही है जो कोई चीज़ पर विचार कर सकता है कोई चीज़ पर मन्थन कर सकता है कोई चीज़ पर चिंदन कर सकता है समझ रहना तो ही कर रहा है कि कि हम एब जानते हैं कि इस प्रित्वी पर मनूश ही एक मात प्रानी है जो विचार, चिंतन, मनन, मन्धन युँ अन्भव प्राप्त करने में स्मड़त है और इन्ही मानसी कई याू करता है और क्या करता है नियान प्तु करता है लिखे लिखा हुआ है कि हम यह भी जानते हैं की ज्ञान सिक्षाका अधार होता है है और हम ये भी जानते हैं कि ग्यान ही क्या है समफ समस्थ जितना भी शिक्छा परना लेए उसका आधार क्या है ज्Mi फिर देके बहुतม्रिज लिखा हुआ है यृफेभा धन की तरह होता है देखिए जो हता है न धन की तरह होता है याप आपको जितना मिलेगा ना सुचेंगा और हमको अधिक धान से कोई संतुष्ट हुआ है तक किसी की पास पांचर प्रप्य हो जागा तक यहां कि नहीं होने वाला चीज है जितना मिलेगा उतना आपको कम ही है समझे तो वही करा एक ज्यान धन की तरह है जितना एक मनुष्ट को प्राफ्थ होता है वह उतना ही ज्यादा पाने की इच्छा करता है मतलब आपको कितनों मिल जाएगा आप संतुष्ट नहीं हो पाईएगा तो वही ज्यान है आई अब देखते हैं ज्यान का अर्थियों पर जाता है देखिए जो ज्यान सब्द है वह संतकरीद वहता के जियाधाद से मना जाता है जिसका अर्थ क्या होता है जैनना before बोद अनुभाव से माना जाता है अर्थात किसी वस्तु के शुरूप का जैसा हो है वैसा ही अनुभाव या बोद होना जियां है कि हम यह भी जानते है कि ज्यान अनभॉवका संस्रांतन लख य допल्फ रूफ हता है पहला परिवासा परिवसा न शुक्रात के नुसारा सुक्रात देखे उनान के थे और इनके जो इनके जो यह शुक्रात के थे जो मतलब बहुत बढ़े अधिते लिखा शुक्षा सासे रिए एक ज्यान एक ऐसी सकती है जिसकी साहता से कोई भी कर्ज किया जाना समभाएं देखिए आपके पास करने की मतलब करिया से लिए आपको अलगलग देखने के मिलेगी समझा ने तो इक रहा है ज्याने कैसी सकती है जिसकी साहता से कोई भी कर या जाना संबह है अधिकते हों गाव समाज में जो पढ़ा लिखा सुनते होंगे कि कोई बीटे करके एमटे करके गाव में खेती कर करता है देखे दो पढ़ा लिखा उसमें नौलेज तो कुछ अच्छा तरीका से करेगा तो खेती बहुत अच्छा से होगा सुम्हें में ज्यान होगा था वह कर्ण कर्ण की शिंगा कए सभया है कि ग्यान वह है जो मनुष्को सरवागे विकास करता है तो उसके लिए मुक्ति का मार्ग प्रत्त करता है अपको मुक्ति प्रदान करता है कौन घ्न नफ्रान भर्ती आप फुलोटो को नुसार भते धिल्यूत का रहा है कि बिचारों की देविये व्यास्ता और ग्व्यास्ता व्यरत्व के रास्तु और प्लिट्स्तु क्रॉप के नाम था प्लूटू को रिकाए प्लूटु को नुसार बिचारों की देविये विवस्ता और आत्मपरमात्मा के शरूप को ही जनना सच्चा ज्ञान होता है जानते कि प्लूटू क्या थे यह रस्तो क्या थे अधर सवाधी था सवाधि वीचारों को ही महत्त्व देते हैं अ्रश्वादी जतने भी है तार स्ट्व का सब्सक्राइब नुसर वास्त्विक जगत का घ्यान ही सत एल अत्मा परमात्वा समंधियान फूरी कलबना देखे ढाल कि वास्त्वी कि जगत कोया है कि आत्मा परमाता से जो गणान प्राप्त करते हैं वह सत्त मृत्त समंधियान कोड़ अवह Алекс उनस्मुहं तर पूर्यॐ तर लट्रयव प्रीथ पर्दॉक्त परीवाु पर्भसाओ से ज्यान के संब्ध में निम्नड्स सामने आती है वह जया जो सकते है टुसरा है ज्यान हमें अनुसाहित करता है जरीस ही तिसरा कि ज्यान से च्रित का निर्मान रटा यह लिगान से ज्यान कठ लिपंगे km2 विस्वास हो दोनों Eddy Bachelor एक तरह ही होता है प्रकृति और भीषिश्ता दोनों मतलों या भार कि निम लिए प्रकृतिया विश्हस्ता होती या सब्सक्राइब ह सबॉस्टाने का साथन होता है आपको सब्फद तरूथ होता है उस तक पहुंचाने क्या है एक साधाने दूसरा है ज्यान सकती होते हैं ज्यान क्या है एक सकती है तिसरा है ज्यान समाप्त नहीं हो सकता है ज्यान आपको कोई नहीं छीन सकता है सब चीज़ सकता है ज्यान आपका कोई नहीं सकता है ज्यान समाप्त नहीं हो सकता है ज्यान को प्राप हैं फिर लिखा हुआ है कोई व्यक्ति जितना ज्यान प्राप्त करेगा उसके ज्यान के भूक और बढ़ती जाए देखिए वह बताया इधान जैसा इसका मतलब पैसा कोई व्यक्ति जितना ज्यान प्राप्त करेगा उसमें ज्यान के भूक और बढ़ती जाए ज्यान पैसा की तरफ इन प्रफोट है जिसमें संधन के द्वारा नमीन गयान का उत्पादन उत्पती निनंतर होते रहता है समझ बहुता है आया देखते हैं ज्ञान के उद्धेश क्या क्या है ज्ञान के निमलिखित उद्धेश है पहला समस्याओं के समध्हान के रूप में इसको पड़ते हैं समस्याओं के रूप में ज्यान करता है हम जानते हैं जीवन से समस्याओं के समध्हान के लिए समस्याओं को पाचान सकता है और नहीं इन समस्याओं का समधान करता है उसका परमुख उद्धेस यह लब उद्धेस क्या होना चाहिए जो हमें फैदा दे दुसरा विक्तिकत विकास करना ज्यान का एक उद्धेस यह भी होता है कि मनुस का विक्तिकत विकास कर सके हम जानते ह portion of the dramatically क्योंकि हम जानते हैं कि सुचनाओ यहां वहां वहां विखरी होती है रहे ज्मीड बिखरी सुचनाओ कोई घतना का वैक करता है उसको सब्सक्राइब बैख्या कर सकते हैं सोट लाइंग लेज़ में मैं मैं फिर आपका पाच्मा उपयूक चमता का विकास करना किसी भी किरिया कोचीद धंग से उपयूक के लिए उपयूक घ्यान का एक उद्यस होता है मानसिक चमता के विकास ज्यान हमारे मस्तिक के सामने ऐसी प्रस्थितिया उत्पन करता है जिसे हमारी बुद्धी की सहता से मानसिक चमता है जैसे तर्क विसलेशन चिंतनाधी विकास चिंतनाधी का विकास होता है फिर आपका सत्मा समाज का विकास समाज का समुषित विकास ज्ञान का पर्मुख उद्धेश होता आपने स्कर्स कन्कुलूजन देखते हैं कि उप्रुक्त विविरंस एस फर्स्ट होता है कि कि देखे एग और चीज है इसमें पाट्टू भी आएगा जिसमें ज्ञान के परकार क्या है आपको वो सब चीज मिलेगा समझने ज्ञान के वह उतना ही ज्यादा पाने की इच्छा रखता है वरतमान समय में ज्ञान का महत बढ़ गया है एक वरतमान समय बालक इंदिस सिक्षा परनाली होने का नशिक्षा का मुख कधार अब ज्यान हो गया थैंक्यू तो पाट्टू में आपका ज्यान का परकार बताएंगे कि कि इसने परकार के घ्यान होते हैं तो यह सब्सक्राइब थेंक्यू अ कि आप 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 आप